Hello guys, good morning all, today we are going to subject letter and sound and first of all, open a book, letter and sound and page number 1770. We already learned letter T, letter T के object के साथ हम सिख चुके हैं, के T से क्या क्या होता है, भी मैं आपको फिर से सिखा देती हूँ, T से क्या क्या होता है, T for tap, T for tiger, T for talk, T for table and next one, T for two and T for tooth, तो थी याने, दाथ हमारा जो होता है न, वो, तो first of all, CW and that, press and writing the letter to practice, तो इसमें क्या करना है हमको, क्या करना है पता है, हमको यह letter T लिखना है, first of all, capital T and small t, यह हमको याद रखना है, capital T and small t, trace and write the letter to practice, हमको आप letter T की practice करने है, तो यह पहली जो line है, वो tracing वाली line है, तो चलो, we will start now, letter T, writing, आप बोलना, मैं एक भी line नहीं बोलोंगी, letter T वैसा, आपको बोलना है, अपने आपसे, खुद से, बोल रहे हो ना, letter T वैसा, मुझे तो सुनाई नहीं देता है, आप बोल रहे हो वैसा, बोलोंगी, बोलो, बोलो, सारे letter T, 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 अच्छे से write करना है, बिटा, अच्छे से बनाये ना है, सब को letter T, मैंने तो आपको कितनी बार सिखा भी दिया है, कि स्लिपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, स्लिपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, लेटर T, कितना अच्छा T लगता है, देखो, मिडल में से ऐसे स्टेंडिंग लाइन बनानी है, स्लिपिंग लाइन और ऐसे मिडल में से स्टैनिंग लाइन हो गया टी सबका आप तीरे तीरे से लिखना अच्छे रैटिंग से फास फास नहीं लिखना है हो गया हमारा लेटर टी तो यह पहले कंप्लेट पेस हो गया हमारा और आपको ये भी याद रहे गया कि लेटर्टी से हमको क्या-क्या और्चेक्ट मेंते है और लेटर्टी कैसे लिखते है तो आप ये गर पे लन गरना और सिखना राइटिंग में थैंक यू, बाबाई